Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे गाबापेंटिन मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में गाबापेंटिन को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके Dose के बारे में कि कितने Dose में ये मेडिकेशन को यूज़ की जाती है, उसके Side effects क्या डेवलप हो सकते हैं और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहेगी। तो इस डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं गाबापेंटिन के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उपचार के बारे में और दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर के। जैसे आज हम यहाँ पे गाबापेंटिन की डिटेल स्टडी करेंगे, उसके Use के बारे में जानेंगे, उसका Dose, उसका साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में किसी भी दवाई के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। तो अब समझते हैं गाबापेंटिन के बारे में। तो गाबापेंटिन ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी एपिलेप्टिक ड्रग कहते हैं और ये मेडिकेशन जो है वो अलग अलग जो एपिलेप्सी के प्रॉब्लम होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जुड़ी जो बीमारियां होती है उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। और ये खासकर एपिलेप्सी और एंजाइटी के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और Nerve pain की जो हम कंडीशन जो कहते हैं कि जो नसों में दर्द होता है उसके इलाज में भी गाबापेंटिन को यूज़ किया जाता है। एपिलेप्सी मतलब कि ऐसी कंडीशन के पेशेंट को मिर्गी के जो दौरे पड़ते हैं तो मिर्गी के दौरे में भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। फिर जो न्यूरोपैथिक दर्द होता है या फिर आपके नसों में जो दर्द होता है और एपिलेप्सी की जो कंडीशन है उसको ट्रीट करता है ये गाबापेंटिन। तो यहाँ पे उसके डिटेल हम स्टडी करें तो 100 M G as well as 300 M G दो उसके वर्जन अवेलेबल होते हैं खासकर। तो यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन स्टडी कर रहे हैं इंटास का कि जो गाबापिन करके रहता है। तो ये 300 मिलीग्राम के अंदर आप देखो कि ये हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स बनाए हैं कंपनी ने कि जिसके अंदर 300 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन रहती है। और उसका दूसरा वर्जन है ये GABAPIN 100 करके कि जिसके अंदर 100 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो प्रेजेंट है। और इसके जो मैन्युफैक्चर है वो है इंटास फार्मास्यूटिकल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों की कंपेरेटिव डिटेल। तो मेन डिफरेंस यही है कि GABAPIN 100 के अंदर 100 मिलीग्राम जितनी दवाई है और GABAPIN 300 के अंदर 300 मिलीग्राम जितना गाबापेंटिन मेडिकेशन अवेलेबल है। गाबापिन जो है वो कंपनी ने उसका ब्रांड नेम दिया है कि जो इंटास फार्मास्यूटिकल्स उसके बनाते हैं। और एक जो स्ट्रिप रहती है खासकर उसके अंदर 15 कैप्सूल या फिर यहाँ पे हम टैबलेट्स के अंदर देखें तो 15 टैबलेट्स जो है वो अवेलेबल होती है।
आगे जानते हैं उसके बारे में डिटेल में। तो गाबापेंटिन को न्यूरोपैथिक दर्द की कहा, कहा, कहा जाता है कि जिसके कारण ये मेडिकेशन जो है वो Nerve pain के इलाज में यूज़ की जाती है। फिर जो आपको Nerve pain हो रहा है जो हर्पिस जोस्टर इन्फेक्शन के कारण, तो उसके इलाज में भी गाबापेंटिन को यूज़ करते हैं। एपिलेप्सी की जो मिर्गी के दौरे जो हम कहते हैं उसमें यूज़ की जाती है। सीजर डिसऑर्डर जितने भी होते हैं एपिलेप्सी रिलेटेड और न्यूरोपैथिक पेन जो हम कहते हैं या फिर डायबिटिक न्यूरोपैथी की जो कंडीशन होती है, तो सभी में गाबापेंटिन को यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे उसके डिटेल यूज़ हम समझते हैं। तो न्यूरोपैथिक पेन आपको कौन से अलग अलग कंडीशंस में हो सकती थी, एक डायबिटीज़ के अंदर कि जिसके अंदर पेरिफेरल न्यूरोपैथी के जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं और उसमें एक सिम्टम बनता है न्यूरोपैथिक पेन, तो उसमें फिर मोनोन्यूरोपैथी जो कंडीशन कहते हैं या फिर रेडिकुलोपैथी की जो डायबिटीज़ के अंदर स्पेशली देखे जाते हैं और उसमें जो सिम्टम बनता है Nerve pain, उसमें ये यूज़ कर सकते हैं। फिर हर्पिस जोस्टर का जो इन्फेक्शन होता है या फिर कोई स्पाइन सर्जरी हुई है या फिर एचआईवी इन्फेक्शन है, एड्स जो हम कहते हैं, और उसमें पेशेंट को पेरिफेरल न्यूरोपैथी के कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, तो ये सभी कंडीशन या फिर जो हम कहते हैं कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड जो प्रॉब्लम, तो वो सभी को ट्रीट करता है ये गाबापेंटिन के, जिसके अंदर पेशेंट को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं और न्यूरॉन्स रिलेटेड प्रॉब्लम हो रहे हैं, न्यूरॉन्स रिलेटेड दर्द हो रहे हैं, तो उसमें ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। अब उसकी मैकेनिज्म समझते हैं तो कैसे ये मेडिकेशन काम करता है। तो क्या करता है, कैल्शियम की जो एंट्री होती है, जो प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन्स होती है, वहाँ पे ये मेडिकेशन जो है वो कैल्शियम की एंट्री को रिड्यूस कर देता है। कि जैसे प्रीगाबालिन काम करता है उसी तरह से ये भी जो कैल्शियम की एंट्री को जो है वो ब्लॉक कर देता है, जिसके कारण क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है ग्लूटामेट का रिलीज, और ग्लूटामेट का रिलीज कम हो जाने के कारण जो उसका रिलीज जो है वो काफ़ी कम हो जाता है और इसके कारण ये मेडिकेशन जो है वो न्यूरोपैथिक दर्द में से आपको और जो है वो राहत मिल देती है। तो उसके Dose के बारे में हम समझे तो चाहे उसकी कैप्सूल हो या फिर टैबलेट, तो 300 मिलीग्राम जो है वो वंस अ डे से स्टार्ट किया जाता है और उसके बाद Dose जो है वो धीरे धीरे इंक्रीज करके 300 से लेकर 600 मिलीग्राम पेशेंट जो है वो दिन में तीन बार ले सकता है। बट ये खासकर ध्यान ये रखना होता है कि जब भी ये मेडिकेशन स्टार्ट कर जाती है तो प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद ही ली जाती है और प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको रिटेल में बेचा जाता है। तो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन होने के कारण इसको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना चाहिए, खासकर ऐसे पेशेंट की जिनको न्यूरोपैथिक दर्द है तो एक बार अपना अच्छे से डायग्नोसिस कराए, न्यूरोसर्जन्स को मिले और उसके बाद ही आप मेडिकेशन जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं।
अब बात करते हैं उसके Side effects की। तो गाबापेंटिन के कारण आपको फील होगा कि आपके माउथ में सलाइवा कम हो रही है और सलाइवा कम होने से आपको ऐसा फील होता है कि ड्राइनेस जैसा फील होता है ओरल कैविटी के अंदर, गला सूख रहा है या फिर आपके माउथ में ड्राइनेस जैसा फील होता है। सेकंड, इडीमा यानी कि स्वेलिंग, सूजन जैसे कुछ कॉम्प्लिकेशंस फील करते हैं कुछ लोग। तीसरा, स्लीपीनेस, आपको नींद आ सकती है लंबे समय तक, ये एक Side effects डेवलप करता है गाबापेंटिन। विजन ब्लर हो जाना, पेशेंट जो है वो कंफ्यूजन जैसा फील करते हैं, डिजीनेस जैसा फील करते हैं एंड कुछ लोगों के अंदर वेट गेन के प्रॉब्लम्स भी देखे गए हैं गाबापेंटिन को अगर लंबे समय तक यूज़ करते हैं। उसके Warnings की हम बात करें तो पहले कंडीशन कि गाबापेंटिन लेने के बाद समझो कि आपको सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप हो रहे हैं आपके स्किन के ऊपर, तो गाबापेंटिन को नहीं लेनी चाहिए। किस तरह से स्किन के ऊपर रैशेस बन रहे हैं तो उसको यूज़ ना करें। Second condition, hyper sensitive reactions हो रही है गाबापेंटिन को लेने के बाद, तो उसको लेना जो है वो बंद कर दें। तीसरी कंडीशन कि कोई भी ऐसी इमरजेंसी मेडिकल कंडीशंस प्रोड्यूस हो रही है, जैसे कि आपको ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है, आपके चेहरे पे सूजन आ जाती है या फिर आपके गले में, आपके थ्रॉट के रीजन में, तो तुरंत ये मेडिकेशंस को लेना बंद कर देना चाहिए, because उसको हम कहते हैं कि हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस हो रही है आपको गाबापेंटिन के कारण, या फिर आपको समझो कि प्रीगाबालिन से भी ऐसा हो रहा है तो भी ये मेडिकेशन को नहीं लेनी चाहिए, because ये सब गाबा एनालॉग्स कहे जाते हैं कि जो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स के तौर पे काम करते हैं, जो मिर्गी के दौरे में यूज़ होती है। तो अगर आपको प्रीगाबालिन से प्रॉब्लम होता है तो श्योर आपको गाबापेंटिन से भी होगा, तो ये आपको खास ध्यान रखनी है उसके Warnings के बारे में। कॉन्ट्राइंडिकेशन समझ ले कि कौन से पेशेंट्स को गाबापेंटिन नहीं खानी है। तो पहला कंडीशन तो सुसाइडल थॉट्स या फिर जो डिप्रेशन के पेशेंट है, कि ऐसे लोग कि जिनको सुसाइडल थॉट्स आते हैं, पेशेंट डिप्रेशन में है, तो ऐसे लोग गाबापेंटिन को यूज़ ना करें। सेकंड, जिनके बॉडी के अंदर लंग्स का जो फंक्शन है, फेफड़ों का जो फंक्शन है वो काफ़ी कम हो गया है, ऐसे लोगों को गाबापेंटिन नहीं लेनी चाहिए। तीसरा, क्रोनिक हार्ट फेलियर के जो पेशेंट होते हैं उनको भी गाबापेंटिन नहीं खानी चाहिए। फिर जो किडनी डिसीज के पेशेंट है या फिर किडनी फेलियर के जो अलग अलग स्टेजेस में पेशेंट, तो उन लोगों को भी गाबापेंटिन नहीं लेनी चाहिए। आपकी विज़न समझो कि लोअर है, आपको ऑलरेडी कम दिखाई देता है, तो ये मेडिकेशन आप ना लें। क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के आप पेशेंट है, सीओपीडी के हैं, तो भी गाबापेंटिन को यूज़ ना करें। और एलर्जिक रिएक्शंस समझे कि एंजियोइडिमा के आप पेशेंट है, तो ये मेडिकेशन आप यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में किसी भी दवा के बारे में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो हमें व्हाट्सएप करें या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। Good luck and all the best.